सो हेलो एवरीवन, आज हम लेने वाले एफ वाई का जो हमारा फाउंडेशन कोर्स 2 का जो यूनिट 2 है Human rights, उसका आज Lecture no. 8 लेने वाले, जिसका आज का जो हमारा टॉपिक है वो है fundamental rights in the constitution. And अगर आप दूसरे भी किसी और भी सब्जेक्ट के लिए पढ़ाई कर रहे हो, अगर आप एफ वाई के नहीं भी हो तब भी अगर आपके Fundamental Rights है तो इस वीडियो को आप आराम से देख सकते हो। इसमें सारी बेसिक से लेकर एडवांस सारी चीज़ें हम समझाने वाले हैं, ठीक है। सो देखो बेसिकली ये fundamental rights in the constitution, इसका मतलब क्या है। देखो हमारा इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन, आपको मालूम ही होगा कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, जो भारत का संविधान है। तो हमारा इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है देखो उसके अंदर काफ़ी सारे आर्टिकल्स है। पहली बात इतना समझो, देखो नॉर्मली अगर देखोगे कि अगर 1 2 3 इस तरह से अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल्स को गिनोगे नंबर के हिसाब से तो है वैसे तो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर सिर्फ 395 आर्टिकल्स ही नंबर के हिसाब से, लेकिन अगर आप उसमें ए बी सी डी भी ऐड कर दो, जैसे आर्टिकल 21 का ए और आर्टिकल 51 का ए बी सी, मतलब इस तरह से अगर ए बी सी डी भी आप ऐड कर देते हो तो उसके बाद बेसिकली ये 449 की उससे ऊपर चला जाता है, ठीक है, मतलब बहुत सारे आर्टिकल्स हो जाते हैं। तो देखोगे तो लगभग 400 से ऊपर आर्टिकल्स जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर है, ठीक है। तो जब इसको बनाया जा रहा था, देखो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है इसको बनाने की जिम्मेदारी किसकी थी, तो देखो इसके बनाने के देखोगे तो बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने के लिए एक ड्राफ्टिंग कमेटी को बनाया गया। इस ड्राफ्टिंग कमेटी के जो चेयरपर्सन थे वो थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ठीक है। बेसिकली ये जो थे डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर अपने, तो ये थे ड्राफ्टिंग कमेटी के बेसिकली चेयरपर्सन, जिनके अंडर में ही ये बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जा रहा था, ठीक है। और बेसिकली अगर देखो आपके बुक में लिखा गया है और बेसिकली फिल द ब्लैंक्स में पूछा भी जा सकता है कि ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरपर्सन तो ये थे, लेकिन जितनी भी कमिटीज़ थी, मतलब टोटल जितनी भी कमिटीज़ थी उनके चेयरपर्सन कौन थे और जितनी भी सब कमिटीज़ थी उनके चेयरपर्सन कौन थे। तो बेसिकली उसका आंसर है बेसिकली जो जवाहरलाल नेहरू और जो सरदार वल्लभ भाई पटेल है, उन लोग जितनी भी टोटल कमिटीज़ थी, मतलब टोटल जितनी भी कमिटीज़, जैसे एक कमिटी है ड्राफ्टिंग कमेटी तो उसके चेयरपर्सन थे डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर। तो ऐसे ही जितनी और भी कमिटीज़ बनाई गई थी तो उसके टोटल जो बेसिकली चेयरपर्सन थे, एक रहता ना लीडर, टोटल जितनी भी कमिटीज़ के लीडर वो थे बेसिकली जवाहरलाल नेहरू और सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। तो ये दोनों थे टोटल जितनी भी कमिटीज़ थी उनके चेयरपर्सन और सब कमिटीज़ के, ओके। अब देखो बेसिकली जब इसे बनाया जाता, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया जा रहा था, तो उस टाइम पर, क्योंकि देखो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके अंदर जितने भी आर्टिकल्स है, जितने भी लॉस नियम कानून बनाए गए हैं, वो हमने डायरेक्टली अपने से सोच कर नहीं बनाए कि हमको लगा कि हमने ये डाल दिए, ठीक है। नॉर्मली देखोगे तो ज़्यादातर आर्टिकल्स जो है हमने बाहर देशों के, उनके मतलब दूसरे दूसरे देशों के कॉन्स्टिट्यूशन से ले लेकर अपने में डाला था, ठीक है। मतलब देखो कुछ कुछ आर्टिकल्स जो थे वो हमने अपने आप से डाले थे, जैसे अनटचेबिलिटी, इक्वालिटी, ये सब तो हमने खुद से डाला था। बट ज़्यादातर अगर आप आर्टिकल्स देखोगे या फिर जितने भी नियम कानून डाले गए हैं कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, वो हमने दूसरे दूसरे देशों के कॉन्स्टिट्यूशन से ले लेके डाले थे, ठीक है। तो मेनली देखोगे तो बहुत सारे ऐसे देश थे, जैसे इंग्लैंड हो गया, फ्रांस हो गया, स्विट्जरलैंड, मतलब जितना हो सके उतना हमने देशों से, रशिया हो गया, जापान हो गया, जितनी भी देशें थी सबके मतलब कॉन्स्टिट्यूशन से हमने उनके आर्टिकल्स को ले लेकर उस हिसाब से अपने में डाला था, ठीक है। बेसिकली कह सकते हो एक टाइप से कि उनके आर्टिकल्स को हमने लिया था और उसके बाद सोचा कि भैया अपने में डालना चाहिए, नहीं डालना चाहिए, थोड़ी बहुत बातचीत की गई, अगर लगा कि इसमें कुछ चेंजेस करना है या फिर लगा कि हाँ ये आर्टिकल्स डाल दो, तो हमने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में डाल दिया, ठीक है।
अब देखो बेसिकली किया क्या गया कि अब इतने सारे आर्टिकल्स तो बना दिए गए, लेकिन जब आर्टिकल्स बन गए टोटल कॉन्स्टिट्यूशन के, मतलब हमारे Indian Constitution के जितने भी आर्टिकल्स थे जब वो बन के तैयार हो गए, तो अब किया क्या गया कि बेसिकली उसको एक कैटेगरीज के हिसाब से डिवाइड कर दिया गया। मतलब जितने भी ऐसे आर्टिकल्स हैं जो एक पर्टिकुलर चीज़ के ऊपर है ज़्यादातर, तो उनको एक कैटेगरी बना दी जा रही थी और बेसिकली अलग मतलब इस तरह से कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया जा रहा था ताकि हम बेसिकली अच्छी तरीके से आर्टिकल्स को समझ सकें, ठीक है। मतलब क्या है, जैसे कि अगर आप Article 1 से लेकर Article 4 तक देखते हो तो वहाँ पर बेसिकली कंट्री की बॉर्डर्स के बारे में बताया गया है, टेरिटरीज के बारे में बताया गया है कि इंडिया जो है एक, वो एक यूनियन है, यहाँ से कोई भी देश टूट के निकल नहीं सकता है, ठीक है। तो बेसिकली देखो इस तरह से Article 1 से लेकर 4 तक सिर्फ यूनियन और टेरिटरीज की बात की गई है इंडिया की, तो इसलिए उसको पार्ट 1 बोल दिया गया कि कॉन्स्टिट्यूशन का भाग 1 जो है, पार्ट 1 जो है वो यूनियन एंड टेरिटरीज है, जिसके अंदर Article 1 से लेकर Article 4 तक हम सिर्फ और सिर्फ उसी चीज़ के बारे में बात करेंगे, यूनियन और टेरिटरीज की, भारत का कितना बॉर्डर है, भारत के अंदर कौन से कौन से स्टेट्स है, वो सारी चीज़ों के बारे में, ठीक है। उसके बाद पार्ट 2 देखोगे तो पार्ट 2 है बेसिकली हमारा ये सिटीजनशिप, ठीक है। मतलब Article 5 से लेकर 11 तक देखोगे, Article 11 तक, तो वो बेसिकली सिटीजनशिप के ऊपर है, ठीक है, कि Article 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ये सारी जो सिटीजनशिप के ऊपर है कि हमारे देश के कौन कौन नागरिक, हम किसको नागरिक बोल सकते हैं, कि हमारे देश के कौन नागरिक कहलाएगा, कौन नागरिक नहीं कहलाएगा। अगर अपने देश का कोई बाहर चला जाएगा, फॉरेन में चला जाएगा, रहता है ना एन आर आई लोग चले जाते हैं, तो उसको बेसिकली सिटीजनशिप मिलेगी इंडिया की या फिर नहीं मिलेगी। अगर कोई बाहर देश में सिटीजनशिप ले लेता है तब क्या होगा उसके साथ में, तो ये सारी चीज़ों के बारे में बताएगा। मतलब सिटीजनशिप से रिलेटेड ही वहाँ पर Article 5 से 11 तक है, तो उसको एक पार्ट 2 बोल दिया गया, एक सेकंड कैटेगरी, ठीक है। उसके बाद देखो Article 12 से लेकर Article 35 तक टोटली देखोगे तो ये बेसिकली कुछ राइट्स के बारे में कि आपको कौन से कौन से अधिकार है, आपसे कौन से कौन से अधिकार गवर्नमेंट नहीं छीन सकती है, अगर आपके साथ ये होता है तो आप क्या कर सकते हो, आपके पास कौन से कौन से फ्रीडम्स है, तो वो सारी चीज़ों के बारे में Article 12 से लेकर Article 35 तक दिए गए हैं, ठीक है। तो बेसिकली वो जो हिस्सा है, क्योंकि देखो यहाँ पर टोटली राइट्स के बारे में बताया गया है तो इसलिए इसको नाम दे दिया गया Fundamental Rights, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट 3 है बेसिकली, ठीक है। अब देखो बेसिकली इसको Fundamental Rights ही नाम क्यों दिया गया, तो देखो हमारा जो ये बेसिकली Fundamental Rights है, क्योंकि देखो हमने ज़्यादातर अपने राइट्स आर्टिकल्स जो है वो बाहर देशों के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया था, तो ऐसे ही हमने अपना ये बेसिकली Fundamental Rights जो है इसको भी हमने अलग अलग देशों के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया था कि वो अपने अपने देश के नागरिकों को या फिर देश के अंदर जितने भी लोग रह रहे हैं उनको कौन से कौन से राइट्स देते हैं, उस हिसाब से हमने भी बेसिकली कुछ आर्टिकल्स अपने में डाले थे कि हम भी ये सारे राइट्स देंगे, ठीक है। तो मेन सोर्स देखोगे कि बेसिकली हमने अपने Fundamental Rights के अंदर कहाँ से आर्टिकल्स डाले हैं, तो मेनली हमने तीन बेसिकली कंट्रीज़ के कॉन्स्टिट्यूशन से देख देख के डाला, मतलब थोड़ा बहुत, और ज़्यादा उसमें से हमने कुछ तो अपने से भी डाला था, ठीक है, जैसे अनटचेबिलिटी, तो ये हमने खुद से डाला था, ठीक है।
तो बेसिकली ये देखो, तो हमने मेनली ये तीन थे कंट्रीज जिनके कॉन्स्टिट्यूशन से हमने अपने Fundamental Rights के अंदर आर्टिकल्स डाले गए थे उनके कॉन्स्टिट्यूशन से देखकर, ठीक है। तो पहला था यूएस, फ्रांस और इंग्लैंड, ठीक है। अब देखो मैं ज़्यादातर देखोगे तो हम यूएस का ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं, मतलब यूएस के अंदर जो कॉन्स्टिट्यूशन था उसका जो बेसिकली बिल्स ऑफ राइट है, जैसे हमारा Fundamental Rights नाम है ना पार्ट 3 का, वैसे ही उनके अंदर जो बेसिकली जहाँ पर उनको बेसिकली जो जो राइट्स अपने कंट्रीज़ के लोगों को देते हैं, तो उस राइट के सेक्शन को बेसिकली उन्होंने नाम दिया था बिल्स ऑफ राइट, ठीक है। बेसिकली ये बिल्स है जो कंट्री का जो भी गवर्नमेंट है वो दे रही है कि मतलब लोगों को यह राइट्स हम देंगे, ठीक है। तो इसलिए उन्होंने बिल्स ऑफ राइट नाम रखा था, जिसके अंदर बेसिकली क्या क्या लोगों को अधिकार है वो सारी चीज़ें थी, ठीक है। तो हमने क्या किया कि ज़्यादातर देखो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा है, मतलब आर्टिकल जो है Fundamental Rights के अंदर, वो हमने ज़्यादातर यूएस के लिए है और कुछ फ्रांस के भी लिए, कुछ इंग्लैंड के भी लिए है, ठीक है। अब देखो बेसिकली ये, क्योंकि देखो बेसिकली हमने क्या सोचा कि देखो हम जो राइट्स ले रहे हैं, ठीक है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ये जो पार्ट 3 Article 12 से लेकर Article 35 तक हम जितने भी आर्टिकल्स डाल रहे हैं, जो जो लोगों को अधिकार दे रहे हैं, तो बेसिकली वहाँ पर एक चीज़ दिखी लोगों को कि देखो ये जो हम अधिकार दे रहे हैं वो बहुत ज़्यादा बेसिक ह्यूमन फ्रीडम के रिलेटेड अधिकार है, मतलब राइट्स है कि एक आदमी को जीवन जीने के लिए जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, जो उसके राइट्स होते हैं, वो राइट्स जो है वो बेसिकली ये आर्टिकल्स उसे दे रहे हैं, ठीक है। जैसे घूमने फिरने की आज़ादी, बोलने की आज़ादी, जैसे आप जेल में चलना होता है, ठीक है, क्यों बोलते हैं? क्योंकि जेल के अंदर आपको बंद कर दिया जाता है, आपको घूमने फिरने की आज़ादी नहीं रहती, आपको बोलने की आज़ादी नहीं रहती, आपको मतलब कुछ भी करने की आज़ादी नहीं रहती, ठीक है। तो वहाँ पर आपके 90% राइट्स को छीन लिया जाता है, इसलिए बोलते हैं जेल नर्क जैसा हो जाता है। तो वैसे ही अगर आपके मान लो कि बेसिकली ये जो राइट्स है अगर छीन लिया जाएगा तो आपकी ज़िंदगी पूरी बर्बाद हो जाएगी, आप ज़िंदगी मतलब कुछ कर ही नहीं पाओगे, ठीक है। तो इसलिए इन राइट्स को कहा गया कि ये एक बहुत ज़्यादा एक फंडामेंटल नीड है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसलिए इसे नाम दे दिया गया फंडामेंटल राइट, ठीक है। अब आपको समझ आ गया होगा। अब देखो बेसिकली ये जो Fundamental Rights है ये Article 12 से लेकर Article 35 तक है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट 3 के Article 12 से लेकर Article 35 तक Fundamental Rights के बारे में बात की गई है, ठीक है। अब देखो बेसिकली देखोगे तो आपका जो बुक है वहाँ पर डायरेक्टली Article 14 से शुरू किया गया कि Article 14 से और डायरेक्टली Article 32 तक ही बताया गया है, ठीक है। तो बेसिकली देखो यहाँ पर Article 12 13 क्यों नहीं बताया गया है और Article 33, 34, 35 क्यों नहीं आपके बुक में बताया गया है। तो देखो बेसिकली देखोगे तो हमारा मेन जो बेसिकली राइट्स है कि आपको कौन से कौन से अधिकार है, आपको क्या क्या हक मिलेंगे, ठीक है, वो मेन अगर देखोगे तो Article 14 से ही शुरू होते हैं और 32 तक खत्म हो जाते हैं, ठीक है। Article 12 13 एक टाइप से कह सकते हो इंट्रोडक्टरी या फिर आपको गारंटी देने का काम करते हैं कि भैया आपका जो है कोई भी मतलब ए, आपके Fundamental Rights को छेड़छाड़ी नहीं कर सकता है, ठीक है। तो बेसिकली वो Article 12 13 उसके ऊपर है और Article 33, 34, 35 जो है वो एक टाइप से आप कह सकते हो Fundamental Rights आपको मिलते नहीं है, वहाँ पर आपके Fundamental Rights रोके जाते हैं, ठीक है, क्योंकि वो भी Fundamental Rights से रिलेटेड है इसलिए वहाँ पर डाल दिया गया। जैसे कि आपके कहाँ कहाँ पे जैसे आप मिलिट्री वाले रहते हैं तो आप बेसिकली देखो, अगर आप मिलिट्री में चले जाते हो तो वहाँ पर देखोगे तो आपके Fundamental Rights को छीन लिया जाता है, वहाँ पर मार्शल लॉ चलता है, ठीक है। वहाँ पर आप ये नहीं बोल सकते कि भैया मतलब हर साथ इनइक्वालिटी हो रही है, मतलब वहाँ पर अलग तरीके का कानून चलता है, ठीक है। तो आर्टिकल 33, 34, 35 बताता है बेसिकली कि आपके राइट्स को कहाँ पे छीन लिया जाएगा, तो बेसिकली वहाँ पे बताता है। तो मेनली देखोगे आपके जो राइट्स है वो आर्टिकल 14 से लेकर 32 तक ही है, ठीक है। तो देखते हैं आर्टिकल 12, 13 में थोड़ा सा बता देता हूँ क्या होता है क्या आर्टिकल 12, 13, उसके बाद डायरेक्टली आर्टिकल 14 से आपको समझा देता हूँ। देखो आर्टिकल 12 बेसिकली यहाँ पर आपको स्टेट का मीनिंग बताता है, ठीक है। मतलब क्या है, देखो कॉन्स्टिट्यूशन की भाषा में स्टेट का कुछ और मतलब होता है। नॉर्मली हम क्या समझते हैं स्टेट का मतलब कोई भी राज्य हो गया, मतलब जैसा हमारा महाराष्ट्र या फिर गुजरात, इसको हम स्टेट समझते हैं, ठीक है। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन की भाषा में स्टेट का मतलब होता है कोई भी अथॉरिटी जो भी डिसीजन या फिर किसी के ऊपर बेसिकली नियम कानून बना सकती है किसी के लिए भी, ठीक है। जैसे कि गवर्नमेंट हो गई, central government, state government, local government, तो ये जो होती है इन्हीं को स्टेट बोला जाता है कॉन्स्टिट्यूशन की भाषा में, ठीक है। तो आर्टिकल 12 बेसिकली स्टेट का मीनिंग बताता है। आर्टिकल 13 देखोगे तो ये कहता है कि देखो कॉन्स्टिट्यूशन बनने से पहले जितने भी पुराने नियम कानून थे, ठीक है, मतलब जैसे आप पहले के टाइम पे देखोगे तो कॉन्स्टिट्यूशन से बनने से पहले जैसे कि पहले के कानून नियम कानून रहते थे ना, पर्सनल लॉ जैसे कि, ठीक है, कि हिंदू लोग का अलग कानून रहता था। जैसे कि अब मैरिज वाला देखो, शादी का, कि हिंदू लोग जब शादी करते हैं तो उन लोग क्या करते हैं शादी करते टाइम पे कि सिंदूर लगाते हैं, मंगलसूत्र पहनाते हैं, ठीक है। तो उन लोग का एक अलग तरीका नियम कानून है शादी करने का। वे अब वहीं पर आप मुस्लिम लोग को देख लो, उन लोग अलग तरीके से शादी वादी करते हैं, ठीक है। तो देखोगे तो दोनों का अलग अलग पर्सनल लॉ है। तो ये देखोगे तो कॉन्स्टिट्यूशन बनने से पहले का ये सब नियम कानून है, लॉ से, ठीक है, पहले का लॉ से। तो आर्टिकल 13 यही कहता है कि जितने भी पुराने लॉस है वो कॉन्स्टिट्यूशन बनने के बाद भी रहेंगे, ठीक है, अभी भी रहेंगे, लेकिन अगर उसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम है, ठीक है, मतलब अगर मान लो कोई पुराना लॉ है, जैसे आप हिंदू लोग में है, हिंदू पर्सनल लॉ में अगर देखोगे पहले था कि सती प्रथा, ठीक है, कि अगर मान लो किसी का पति मर जाता था तो औरत को उसके साथ ही जलाकर मार देते थे, पहले नियम कानून रहता था। तो आज के टाइम पे देखो तो खत्म हो चुका है। तो स्टेट चाहे तो अगर ऐसा कोई कानून है पहले का जो आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा ख़राब मतलब माना जा सकता है या फिर बहुत ज़्यादा एक तरह से कलंक है हमारे समाज के लिए, तो ऐसे जितने भी पुराने कानून रहेगा उसको चाहे स्टेट तो ख़त्म कर सकता है। मतलब जैसे कि अब सती प्रथा थी तो उसको ख़त्म कर दिया। मुस्लिम लोग में देखोगे तो 3 तलाक था, इसकी वजह से औरत की ज़िंदगी बर्बाद हो जा रही थी, आदमी तो मस्त दूसरी शादी कर ले रहा था लेकिन औरत की पूरी ज़िंदगी ख़राब हो जा रही थी, ठीक है। तो ऐसे जितने भी बेसिकली पुराने लॉस है जिसके वजह से समाज में दूसरों को कोई प्रॉब्लम हो रही है, प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, तो ऐसी बेसिकली जितने भी लॉस रहेंगे उसको चाहे तो स्टेट बेसिकली बैन कर सकता है, ख़त्म कर सकता है उन पुराने लॉस को, नियम कानून को, ठीक है। तो बेसिकली आर्टिकल 13 यही कहता है कि पुराने लॉस जो रहेंगे रहेंगे, लेकिन अगर वो कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं तब स्टेट चाहे तो, यानी गवर्नमेंट चाहे तो उसे ख़त्म कर सकती है, ठीक है। एंड इसके साथ में ही गवर्नमेंट जो है वो आगे भी ऐसा कोई लॉ नहीं बनाएगी जो आज के टाइम के लॉज को वायलेंट करती हो। जैसे आगे मान लो कल को मान लो कोई नया नेता आता है, वो बोल दिया कि अब मैं एक नया आर्टिकल लॉ बना रहा हूँ कि अब कोई भी सरकार का मतलब अपोजिट मतलब बेसिकली विरोध नहीं करेगा, ठीक है, ऐसा नया नियम कानून बना दिया। तो बेसिकली हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 13 ये कहता है कि आप ऐसा बना सकते हैं जो आज की किसी भी हमारे बेसिकली Fundamental Rights या फिर आज की किसी भी लॉ को वायलेट करता हो। जैसे अब आगे मान लो आपने 2-3 साल बाद नया नियम कानून बना दिया, अब कोई मतलब बेसिकली गवर्नमेंट के खिलाफ में बोल नहीं सकता, ठीक है। तो यहाँ पर देखो आपकी बोलने की आज़ादी छीन ली जा रही है, आपको इनकी आज़ादी छीन ली जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका बेसिकली गवर्नमेंट का वो हक नहीं है उसके पास में कि वो ऐसा नियम कानून बना सके, ठीक है। तो आर्टिकल 13 बेसिकली ये करता है, एक टाइप से कह सकते हो इंश्योर करता है कि आपके जितने भी Fundamental Rights है वो आपसे कोई नहीं छीनने वाला है, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट ही क्यों ना हो, ठीक है। तो बेसिकली यही कहता है। उसके बाद देखो मेनली हमारे आर्टिकल 14 से आगे जितने भी है आर्टिकल्स 35 तक, वहाँ पर हमारे बेसिकली Fundamental Rights जो है वो शुरू हो जाते हैं। मतलब कि आपके कौन से कौन से अधिकार है, मौलिक अधिकार है हम इसे हिंदी में बोलते हैं, मतलब ज़िंदगी जीने के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट अधिकार है, ठीक है। बेसिकली Fundamental Rights को इंडिया का बेसिकली ये भी कहा जाता है कि इंडिया का मैग्ना कार्टा है, ठीक है। मैग्ना कार्टा में भी मैंने आपने आपको बताया था, ये बेसिकली अब लेक्चर का नाम तो याद नहीं है कौन सा लेक्चर नंबर था, लेकिन मैंने बताया था मैग्ना कार्टा के बारे में। मैग्ना कार्टा था क्या, ठीक है, कि इंग्लैंड में साइन हुआ था एक Magna Carta. Basically Magna Carta था, उसके अंदर हमने लोगों को उनके जो भी फ्रीडम्स थे, उनके जो भी हक थे, राइट्स थे, वो दिए थे पहली बार, ठीक है, मैग्ना कार्टा की वजह से, मदद से। तो वैसे ही इंडिया का जो Fundamental Rights है उसको कहा जाता है कि ये इंडिया का मैग्ना कार्टा है जिसको बनाया गया है ताकि लोगों को उनके हक मिल सके, ओके। अब देखो बेसिकली आर्टिकल 14 से लेकर बेसिकली हमारा जो आर्टिकल 18 तक है वहाँ पर बात की गई है राइट टू इक्वालिटी के ऊपर, ठीक है। मतलब बेसिकली राइट टू इक्वालिटी के ऊपर बात की गई है कि मतलब समाज में सबको इक्वल रहना है, किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं हो। इसी में हमारा आर्टिकल 17 भी है अबोल्यूशन ऑफ अनटचेबिलिटी, कि कोई भी छुआछूत के ऊपर मतलब ऐसा नहीं करेगा भाई तू छोटी जात का मेरे को छूना मत, ठीक है। तो बेसिकली ये उसके ऊपर है। उसके बाद देखोगे तो हमारा नेक्स्ट जो इसका बेसिकली आर्टिकल देखोगे 19 से लेकर आर्टिकल 22 तक हमारा राइट टू फ्रीडम, फ्रीडम के ऊपर है कि आपको कौन सी कौन सी आज़ादी रहेगी, आपको पुलिस ऐसे ही पकड़ के नहीं लेके जा सकती, वारंट दिखाना पड़ेगा, कौन से सिचुएशन में लेके जा सकती है, लेकिन कब तक रखेगी, 24 घंटे के बाद देना पड़ता है, ऐसे नियम कानून रहता है। आपको बोलने की आज़ादी, आपको घूमने फिरने की आज़ादी है। तो जितनी भी आपकी फ्रीडम्स है वो आर्टिकल 19 से आर्टिकल 22 तक दिए गए, तो ये बेसिकली राइट टू फ्रीडम के अंदर आते हैं, ठीक है। उसके बाद देखो नेक्स्ट जो बेसिकली हमारा ये आर्टिकल 23 से लेकर आर्टिकल 24 तक हमारा राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन के ऊपर है, ठीक है, कि आपके साथ कोई भी एक्सप्लॉयटेशन नहीं कर सकता। एक्सप्लॉयटेशन का मतलब बेसिकली आपको मतलब जैसे रहता है ना, आप कोई किसी को किडनैप कर लेता है, जैसे रहता है लड़की लोग की मतलब किडनैपिंग कर ली जाती है, जिसको हम नहीं बोलते हैं ह्यूमन ट्रैफिकिंग, ठीक है। तो ये सारी चीज़ आपसे नहीं करवा सकता, कोई आपसे बंधुआ मजदूर नहीं बनवा सकता, इसकी वजह से आपकी पूरी ज़िंदगी वो बर्बाद कर रहा है। जैसे मान लो बाप दादा ने कर्जा लिया था और आपको वो बंधुआ मजदूर बना कर रखा हुआ है, ठीक है, कि भैया कर्जा खत्म होगा तभी तेरे को जाने दूंगा। तो ऐसे टाइप आपकी पूरी ज़िंदगी बर्बाद कर रहा है वो, ठीक है, पूरी मतलब एक्सप्लॉइट कर रहा है, लूट रहा है आपको एक टाइप से करोगे तो। बेसिकली ये राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन है, आर्टिकल 23 से लेकर आर्टिकल 24 तक है। उसके बाद देखोगे तो right to freedom of religion article 25 से लेकर मे बी आर्टिकल, हाँ आर्टिकल 28 तक है, ठीक है। तो ये basically right to freedom of religion जो है ये बेसिकली उसके ऊपर है कि आपके पास धार्मिक स्वतंत्रता है, मतलब आपके पास ये फ्रीडम है कि आप अपना रिलीजन प्रैक्टिस कर सकते हो। मान लो आप हिंदू हो तो आप हिंदुओं के जितने भी नियम कानून हैं, जैसे कि आप जैसे हिंदू लोग में रहता है, जैसे आप मान लो आप पंडित हो तो आपके पास ये हक है कि आप अपना वो पीछे चुंडी रहता है ना वो रख सकते हो, ठीक है। अगर मान लो आप पंजाबी हो तो पंजाबी लोग के पास बेसिकली उनका तो फाइव के जी है कि जैसे उनके पास बाल रखने का रहता है, उन लोग को पगड़ी रहता है, धोती रहता है और वो किरपन, ठीक है, छोटा सा तलवार टाइप में रहता है, वो रखने का रहता है, ठीक है। तो आपका ये अधिकार है। अगर मान लो आप रोड पे घूम रहे हो या फिर कहीं पे भी जा रहे हो और अगर आप वो तलवार लिए हो छोटा सा, तो आपको पुलिस ये बोल के नहीं भगा सकता ये तलवार क्यों लिया है, इसको हटा, ठीक है। आप बोल सकते हैं मेरी धार्मिक स्वतंत्रता है, ठीक है, कि मेरा ये फंडामेंटल राइट है कि मैं अपना रिलीजन को प्रैक्टिस कर सकता हूँ, मतलब जो भी आपका धर्म है, ठीक है। उसके बाद देखो आर्ट, ये बेसिकली आर्टिकल ट्वेंटी तक, ट्वेंटी एट तक है, आर्टिकल 25 से आर्टिकल 28 तक। उसके बाद नेक्स्ट हमारा इसमें पार्ट होता है कल्चर एंड एजुकेशनल राइट का। ये बेसिकली माइनॉरिटीज़ के लिए है कि देश के अंदर जितने भी माइनॉरिटीज़ रहते हैं उनके साथ कोई भी भेदभाव नहीं करेगा। ये आर्टिकल 29 से आर्टिकल 30 तक है। ये उसी के ऊपर है कि मतलब माइनॉरिटीज़ के साथ कोई भी भेदभाव नहीं करेगा। जैसे जैन, जैन जो होते हैं वो मतलब एक टाइप से देखो हमारे देश के माइनॉरिटीज़ है, तो बेसिकली वो जो है उनके साथ कोई भी भेदभाव नहीं करेगा। या फिर और भी जितनी भी माइनॉरिटीज़ होती है उनके साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं होगा स्कूल में एजुकेशन देने के नाम पे या फिर कहीं पे भी, ठीक है। और आर्टिकल बेसिकली यहाँ पर थर्टी, ट्वेंटी नाइन ये कहता है कि कोई भी भेदभाव नहीं होगा। आर्टिकल 30 कहता है कि बेसिकली अगर मान लो कल को माइनॉरिटी चाहता है कि हमको तो यहाँ पर प्रॉब्लम हो रही है, हम यहाँ पर नहीं पढ़ पा रहे हैं लोगों के बीच में, तो हम खुद का एक इंस्टीट्यूशन खोलना चाहते हैं, मतलब खुद का स्कूल वो सब खोलना चाहते हैं, तो वो चाहे तो वो भी खोल सकते हैं। आर्टिकल 30 वो उनको परमिशन देता है, ठीक है। उसके बाद देखोगे तो, अ, बेसिकली इसका सिक्स्थ पार्ट जो होता है वो होता है राइट टू प्रॉपर्टी। ये आर्टिकल 31 है बेसिकली। देखो राइट टू प्रॉपर्टी बेसिकली कहता क्या है कि आपके पास प्रॉपर्टी का अधिकार है, यानी कि अगर मान लो जैसे कि आपके बाप दादा ने कोई मतलब पुरानी आपकी ज़मीन है, आपकी पुश्तैनी ज़मीन है, तो आपके पास वो अधिकार है कि आपका वो प्रॉपर्टी कोई नहीं छीनेगा क्योंकि वो एक आपकी प्रॉपर्टी है, ठीक है। लेकिन बाद में देखोगे तो यहाँ पर मैंने क्रॉस इसलिए मारा हुआ है क्योंकि देखो आपके बुक में भी अगर आप देखोगे तो आपको सिर्फ 6 टाइप के ही यहाँ पर बेसिकली आपको राइट्स दिए गए हैं, ठीक है। तो ये राइट टू प्रॉपर्टी जो है ये अब बंद कर दिया गया, मतलब हटा दिया गया था। क्यों हटा दिया गया देखोगे तो 1978 में इसको हटा दिया गया था। हटाने के पीछे रीज़न ये था कि देखो राइट टू प्रॉपर्टी आपको ये हक देता है कि आपकी प्रॉपर्टी कोई भी नहीं छीनेगा, यहाँ तक कि गवर्नमेंट भी आपसे नहीं छीन सकती है, ठीक है। अब कल को मान लो जैसे अगर मान लो या-, यहाँ पे आपका घर है, ठीक है। अब घर पे मान लो यहाँ से जैसे मान लो ये आपका घर है और ये पूरा ग्राउंड है, ठीक है, ये पूरा एक ग्राउंड है आपका, ठीक है। अब कल को मान लो यहाँ से एक पटरी जानी है, मतलब ट्रे-, रेलवे की पटरी जानी है यहाँ से बीच में से, और आपका घर बीच ही में आ जाता है। तो ऐसे टाइम पर अगर गवर्नमेंट को, अगर मान लो गवर्नमेंट को बोलना है कि भैया आपकी ज़मीन है हमको दे दो, हम आपको पैसे दे देते हैं, तो ऐसे टाइम पर कुछ कुछ लोग होते थे भैया हम आपको ज़मीन नहीं देंगे, हमारी पुश्तैनी ज़मीन है, दादा की ज़मीन है, ठीक है।
तो ऐसे टाइम पर जब ज़मीन नहीं थी, जिसकी वजह से गवर्नमेंट का काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आती थी, अब उनको पूरा ऐसे घुमा घुमा कर मतलब रेलवे लेके जाना पड़ता था, तो काफ़ी प्रॉब्लम रहती थी। या फिर और भी कुछ भी मान लो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना, कोई हॉस्पिटल बनाना है, कुछ भी बनाना है, तो काफ़ी प्रॉब्लम आती थी, लोग अपनी ज़मीनें देते ही नहीं थे, ठीक है। तो इसलिए बेसिकली ये जो फंडामेंटल राइट है, राइट टू प्रॉपर्टी, इसको हटाकर इसको 300 ए में डाल दिया गया। बेसिकली इसको फंडामेंटल राइट से कन्वर्ट करके इसको एक लीगल राइट्स बना दिया गया, कानूनी अधिकार, ठीक है। अब इसे कानूनी अधिकार क्यों बनाया गया, तो देखो बेसिकली कानूनी अधिकार वो अधिकार होते हैं, वो राइट्स होते हैं जो कि आपसे कोई भी आम नागरिक नहीं छीन सकता, नॉर्मल पीपल आपसे वो आपके राइट्स नहीं छीन सकते, लेकिन अगर गवर्नमेंट चाहे तो आपसे छीन सकती है, यानी कानून आपसे वो छीन सकता है, गवर्नमेंट छीन सकती है, लेकिन नॉर्मल पीपल आपसे वो राइट्स नहीं छीन सकते आपके। जैसे कि प्रॉपर्टी, आपने देखा होगा कि कई बार होता है गवर्नमेंट जो होती है वो आपसे ज़बरदस्ती प्रॉपर्टी, मतलब रहता है ना कि गवर्नमेंट रहती है आपकी प्रॉपर्टी सीज कर लेती है, ठीक है। तो बेसिकली आपका एक फंडामेंटल राइट है ही नहीं, ठीक है, ये हटा दिया गया इसको क्योंकि इससे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही थी, तो ये 1978 में इसे हटा दिया गया था राइट टू प्रॉपर्टी को, ओके। उसके बाद देखो नेक्स्ट और सातवां जो बेसिकली इसका पार्ट है वो है राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। मतलब क्या है बेसिकली, देखो यहाँ पर बेसिकली ये बताया गया है कि अगर बेसिकली या right to right to constitutional remedy, इसके अंदर सिर्फ एक ही आर्टिकल है, आर्टिकल 32। आर्टिकल 32 बेसिकली एक तरह से आप कह सकते हैं बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जो इंश्योर करता है कि अगर आपके यहाँ पर जितने भी आर्टिकल्स, यानी आर्टिकल 14 से लेकर आर्टिकल 31 तक, मतलब जितने भी आर्टिकल्स है, अगर वो आपसे कोई भी छीनता है, यानी जितने भी राइट्स है अगर आपसे कोई भी छीन रहा है, जैसे आपको जैसे पढ़ने लिखने की आज़ादी या फिर ए, बोलने की आज़ादी आपके पास कि भैया मेरे को घूमने फिरने की आज़ादी है, और अगर आपको कोई रोक रहा है कि भैया तुम घूम नहीं फिर सकते, ठीक है, मान लो पुलिस ने आपको ज़बरदस्ती बिना फालतू का आपको पकड़ के रखा है जेल में, ठीक है, आपने कोई भी क्राइम नहीं किया, कुछ भी नहीं किया, फिर भी आपको जेल में रख दिया है, तो ऐसे टाइम पर आप चाहो तो सुप्रीम कोर्ट में डायरेक्टली जा सकते हो बेसिकली केस करने के लिए कि यहाँ पर मेरा फंडामेंटल राइट्स छीना जा रहा है, ठीक है। तो आर्टिकल 32 बेसिकली अगर आपके राइट्स को छीना जाएगा तो उस टाइम पर जो सुप्रीम कोर्ट रहेगी वो आपको आपका बेसिकली बचाव करेगी, ठीक है। तो आर्टिकल 32 बेसिकली एक टाइप से कर सकते हो गारंटी देता है आपको कि आपके राइट्स कोई नहीं छीनेगा। उसका गारंटर कौन रहता है, तो सुप्रीम कोर्ट रहता है। जैसे कि अगर देखो नॉर्मली कोई केस रहता है ना, जैसे अगर मान लो कोई छोटा मोटा केस है तो उसके लिए आप डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट में नहीं जा सकते रहते। उसमें वरना क्या रहता है कि पहले आप लोकल कोर्ट में जाते हो, फिर हाई कोर्ट में जाते हो, फिर सुप्रीम कोर्ट में जाते हो, ठीक है। लेकिन अगर आपका कोई फंडामेंटल राइट छीनता है, ठीक है, जैसे अगर मान लो आपको स्कूल में घुसने नहीं दिया जा रहा है, आपको पढ़ने नहीं दिया जा रहा है, तो आपका फंडामेंटल राइट है, ठीक है। तो आप चाहो तो इससे रिलेटेड एजुकेट मतलब बेसिकली सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हो कि ये जो स्कूल का टीचर है ये मेरे को घुसने नहीं दे रहा था क्लास के अंदर, कि बोल रहा था तो छोटी जात का है, ठीक है। तो ऐसे टाइम पर सुप्रीम कोर्ट डायरेक्टली आपकी बात को सुन लेगा, ठीक है। वहाँ पर ये नहीं बोलेगा पहले छोटी कोर्ट में जाओ, फिर हाई कोर्ट में आओ, फिर यहाँ पर आओ, वहाँ पर आपसे डायरेक्टली बात सुनी जाएगी आपको और डायरेक्टली एक्शन भी लिया जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के बारे में बताया गया है कि आप चाहो तो अगर आपके कोई भी राइट्स अगर छीन रहा है तो आप हाई कोर्ट या मतलब बेसिकली सुप्रीम कोर्ट में भी जा सकते हो, ठीक है। अब देखोगे तो कई बार होता है कि सुप्रीम कोर्ट बहुत ज़्यादा दूर है, क्योंकि देखोगे हमारा जो बेसिकली पूरा मैप है, तो देखो बेसिकली मान लो ये हमारा इंडिया है पूरा इतना, तो यहाँ पर बेसिकली दिल्ली जो है हमारा दिल्ली, वहाँ पर एक खाली सुप्रीम कोर्ट है, मतलब पूरी इंडिया के अंदर एक ही सुप्रीम कोर्ट है। तो अगर मान लो आपके लिए बहुत ज़्यादा दूर पड़ता है सुप्रीम कोर्ट जाना, कि भैया बहुत ज़्यादा दूर है सुप्रीम कोर्ट, कैसे जाएंगे वहाँ पर केस करने के लिए, तो ऐसे टाइम पर आप चाहो तो अपने आसपास का जो हाई कोर्ट रहता है, ठीक है, हाई कोर्ट देखोगे तो हर स्टेट में रहता है एक एक हाई कोर्ट, तो आप चाहो तो अपने आसपास के हाई कोर्ट में भी जाकर उससे रिलेटेड केस कर सकते हो, वहाँ पर भी आपको उतनी ही बात सुनी जाएगी, ठीक है। तो बेसिकली उससे रिलेटेड हम आगे बात करेंगे ज़्यादा अच्छे से। तो बेसिकली ये सारी चीज़ें हैं, ओके। तो बेसिकली ये जो Fundamental Rights है, जितने भी आपके मौलिक अधिकार है, ये एनफोर्सेबल है कोर्ट के अंदर, यानी आप कोर्ट में जाकर इससे बोल सकते हो कि भैया मेरे ये जो राइट्स है वो छीने जा रहे हैं, और वहाँ पर कोर्ट जो रहेगा वो आपके साथ न्याय आपको देगा, आपको रेमेडी देगा। रेमेडी मतलब आपके जो भी भुगतान है वो आपको करवा के देगा, आपके साथ जो भी आपके राइट्स छीने गए हैं उसका बेसिकली एक टाइप से देखोगे तो उसका सोल्यूशन निकाल के देगा कि आपके राइट्स को दिया जाएगा वापस से, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारे Fundamental Rights है। अब देखो बेसिकली यहाँ पर देखो कि देखो ये जो Fundamental Rights है ये कुछ अलग ही, मतलब हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो ये राइट्स आपको दिए गए हैं, लोगों को उनके अधिकार दिए गए हैं, ये बाकी देशों के कॉन्स्टिट्यूशन के जो बेसिकली राइट्स है, जैसे बिल्स ऑफ राइट यूएसए का, जैसे इंग्लैंड का देखोगे तो उनके जितने भी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो राइट्स दिए गए हैं उनसे ज़्यादा काफ़ी अलग हमारा मतलब किस्म का राइट्स है, क्योंकि हमने एक देश से तो देख के बनाया नहीं था, हमने पूरी मतलब जितना हो सके उतने देशों से देखा था और उनके राइट्स को जितना हो सके मतलब जितनी अच्छी अच्छी चीज़ें थी भैया इसके राइट्स के अंदर, इसके कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अच्छी चीज़ अपने में भी डाल लेते हैं, तो हमने उस तरह से बनाए थे, जिसकी वजह से हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का ये जो Fundamental Rights है ये काफ़ी ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट रखता है। और बेसिकली कहा भी जाता है कि ये जो हमारे Fundamental Rights है ये कॉन्स्टिट्यूशन की एक बैकबोन है, ठीक है, बैकबोन बोला जाता है, रीढ़ बोला जाता है कॉन्स्टिट्यूशन का Fundamental Rights को, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट रखता है कि मतलब एक कॉन्स्टिट्यूशन को खड़ा रखने के लिए, देश को चलाने के लिए ये बेसिकली ये मतलब Fundamental Rights बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो इसके सिग्निफिकेंस एंड कैरेक्टरिस्टिक्स को देख लेते हैं तब। तो देखो सबसे पहला जो बेसिकली इसका बेसिकली कैरेक्टरिस्टिक है वो है preservation for of human dignity. अब इसका मतलब क्या होता है, तो देखो प्रिजर्वेशन ऑफ ह्यूमन डिग्निटी का मतलब होता है कि यहाँ पर इंसान की जो डिग्निटी होती है, डिग्निटी का मतलब वर्दीनेस होता है, ठीक है, मतलब आपकी क्या कितनी वैल्यू, वैल्यू कि जैसे आप मान लो कोई छोटी जात का आदमी है और कोई नॉर्मल एक बड़ी जात का आदमी है, ठीक है, जनरल कैटेगरी का, तो ऐसे टाइम पर देखोगे तो कुछ लोग होते हैं जो छोटी जात वालों को एक मतलब रहता है ना घिन की नज़र से देखते हैं, छोटी जात का है, कैसा आदमी है, गटर, मतलब ऐसा लगता है जैसे उनको भैया गटर से अभी अभी निकला है, ठीक है, उनको ऐसा फीलिंग आता है। इसीलिए देखोगे तो उसकी इज्जत पूरी की पूरी देखोगे तो समाज के अंदर खराब हो रही है। तो ऐसे टाइम पर देखो तो कॉन्स्टिट्यूशन के ये जो Fundamental Rights है ये आपके ह्यूमन डिग्निटी यानी आप समाज के अंदर जो आपकी वैल्यू की जा रही है उसको प्रिजर्व करेगा, बचाएगा और आपकी भी समाज में वैल्यू होगी, ठीक है। तो बेसिकली उसको प्रिजर्व करने का काम करता है, तो वही है प्रिजर्वेशन ऑफ ह्यूमन डिग्निटी, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है the fundamental rights were include in constitution because were consider essential for the development of the personality of every individual and preserve human dignity. ये बेसिकली बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये जो बेसिकली हमारे Fundamental Rights है ये हमारे बेसिकली जो भी मतलब इंसान के जो ह्यूमन डिग्निटी यानी उसकी जो कीमत रहती है भैया समाज के अंदर कि मतलब उसकी कितनी वैल्यू है उसको प्रिजर्व करके रखता है, ताकि समाज में उसकी भी कुछ मतलब इज्जत रहे, ठीक है, कोई उसके साथ भेदभाव ना करे किसी भी प्रकार का, ठीक है। उसके बाद देखोगे तो आगे क्या लिखा है, the writer of the constitution regard that democracy is of no use if civil liberty like freedom of speech and religion were not recognised and protected by the state. यानी क्या कि देखो जब बेसिकली हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को जब बना रहे थे, जो राइटर्स थे कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने के लिए, तो उन लोगों ने बेसिकली सोचा कि देखो हमारा देश क्योंकि एक डेमोक्रेटिक देश है, देश के अंदर लोकतंत्र है, लोगों के पास पावर होनी चाहिए, तो उस पावर को देने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि लोगों के पास ये अधिकार रहे कि अगर मान लो कल को कोई नेता है वो अच्छा काम नहीं कर रहा है तो उससे रिलेटेड वो कुछ बोल सके, ठीक है, उससे रिलेटेड वो बोलने की उनके पास आज़ादी रहे, ठीक है, फ्रीडम ऑफ स्पीच रहे, उनके पास अपने रिलीजन को भी प्रैक्टिस करने की आज़ादी रहे, भैया आप अपने धर्म को भी पूरा तरीके से कर सकते हो, उनके ऊपर कोई दबाव ना डाल सके। क्योंकि अगर मान लो आप जैसे अगर गवर्नमेंट इंसान मतलब हम, ए, मतलब बेसिकली पीपल्स को कंट्रोल करने लगेगी तो ये बेसिकली काय की डेमोक्रेसी, ठीक है। तो डेमोक्रेसी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि लोगों के पास पावर है कि अगर कोई नेता अच्छे से काम नहीं कर रहा है तो अगली बार उ-, मतलब बेसिकली उसको गाली भी दे, उसको बोल भी सके उल्टा सीधा कि आप अच्छा काम नहीं करो, ज़्यादा करोगे तो निकाल भी देंगे तुमको, ठीक है, ताकि वो नेता अच्छे से काम कर सके, ठीक है। तो लोगों के पास पावर रहने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि उनको बेसिकली ये जो फ्रीडम है वो मिले, ठीक है, फ्रीडम ऑफ स्पीच या फिर फ्रीडम ऑफ रिलीजन, ये सारी चीज़ें, ठीक है। So according to them democracy is in an essence, essence a government by public opinion, therefore the mean of formulating public opinion should be secure to the people through freedoms. यानी क्या कि देखो डेमोक्रेसी बेसिकली देखो अगर हम चाहते हैं कि अपने देश को अच्छी एक अच्छा डेमोक्रेसी रखे इसके अंदर, तो उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम पब्लिक ओपिनियंस को जानें, यानी पब्लिक क्या कहती है, वो क्या बोलती है, उसको कौन सा नेता पसंद है, वो क्या करती है, कौन से नेता का काम उनको पसंद आ रहा है, कौन सा नेता का काम नहीं पसंद आ रहा है, और उस हिसाब से बेसिकली जब डिसीजन लिया जाए। जैसे मान लो आपको कोई नेता पसंद नहीं आ रहा है तो उसको लोग वोट नहीं देंगे, वोट नहीं देंगे तो उसका इलेक्शन नहीं होगा, ठीक है। तो उसके पास अगर लोगों के पास इतनी पावर रहेगी तभी ना उसको हटा पाएंगे। लोगों को अगर मान लो पावर ही नहीं देता, भैया तुमको वोट देने का हक ही नहीं है, तो ऐसे टाइम पर देखोगे तो उनके राइट्स ना होने की वजह से बेसिकली वो कुछ भी कर नहीं पाएंगे, जिसकी वजह से अब सरकार के पास सारी पावर आ जाएगी। तो इसलिए डेमोक्रेसी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि उनको उनके राइट्स मिलने चाहिए। वैसे तो देखो ये वोट का जो राइट है ये एक पॉलिटिकल राइट है, ये इट इज़ नॉट ये मतलब ये एक फंडामेंटल राइट है, ये एक पॉलिटिकल राइट है, ठीक है। फिर भी मतलब जितने भी राइट्स हैं वो मिलने चाहिए, तभी जाकर हमारे देश में डेमोक्रेसी हो सकती है, ओके। सो आगे क्या लिखा है, therefore the mean of formulating public opinion should be secured to the people through freedom. For this purpose the constitution guaranteed all the citizens of India the freedom of speech and expression and various other freedom in the form of fundamental rights. यानी क्या, तो इसलिए क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारे देश के अंदर डेमोक्रेसी रहे और हमेशा के लिए रहे, तो इसलिए हम बेसिकली इसलिए जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है वो गारंटी करता है, गारंटी देता है अपने सिटीजन्स को, इंडिया के लोगों को, कि आपके जितने भी फंडामेंटल बेसिकली आपकी जितने भी फ्रीडम्स है, चाहे वो फ्रीडम ऑफ स्पीच हो, बोलने की आज़ादी हो, चाहे घूमने फिरने की, चाहे जितने भी एक्सप्रेशन देने की आज़ादी, जितनी भी आज़ादियाँ है वो आपको मिलेगी in the form of fundamental rights. यानी जो हमारा Fundamental Rights है वो आपको ये सारी आज़ादियाँ देगा और इसका गारंटी कौन देगा, तो वो देगा कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। तो बेसिकली आपका ये फर्स्ट सिग्निफिकेंस है कि बेसिकली अगर देखोगे तो हमारे Fundamental Rights की वजह से लोगों की जो ह्यूमन डिग्निटी है वो प्रिजर्व की जा सकती है, जो छोटे दर्जे के लोग होते हैं, ठीक है, तो उनको समाज में उनको भी इज्जत मिली। जैसे पहले टाइम पे देखोगे तो पहले लोग छोटी जात वालों की थोड़ी भी इज्जत नहीं करते थे कि अगर मान लो जैसे अभी भी गाँव में जाओगे तो वहाँ पर आपको दिखेगा, ठीक है, बिहार यूपी में साइड में देखोगे तो वहाँ पर आपको दिखेगा कि अगर मान लो कोई छोटी जात का आदमी है तो उसको बोलते हैं तू नीचे बैठ, ठीक है, तू ज़मीन पे बैठ, तेरे को हमारे साथ कुर्सी पे बैठने का हक नहीं है, ठीक है, उसको नीचे बैठाया जाता है अगर छोटी जात करेगा तो। तो ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। और आज के टाइम में देख लो अभी शहर एरिया में जहाँ पर उतना ज़्यादा नहीं देखा जाता है भेदभाव, तो वहाँ पर देखो तो छोटी जात को बड़ी जात को मालूम ही नहीं पड़ता कि किधर भी किसी के साथ भी लोग खाना खा लेते हैं। इधर पंडित लोग भी देखोगे शहर में, वो भी चमार लोग के साथ छोटी जात वालों के साथ खा लेते हैं, कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता उन लोग को, ठीक है। तो बेसिकली ये Fundamental Rights जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर हम चाहते हैं समाज के अंदर ये ह्यूमन डिग्निटी जो है लोगों की वो प्रिजर्व की जा सके, ठीक है। उसके बाद देखो अब आगे क्या लिखा हुआ है, नेक्स्ट इसका बेसिकली कैरेक्टरिस्टिक क्या है कि एनफोर्समेंट ऑफ राइट, यानी क्या कि बेसिकली देखो यहाँ पर एनफोर्समेंट ऑफ राइट का मतलब होता है कि आप जो, आप जो है अगर आपके राइट्स को छीने जाते हैं तो हमारा Fundamental Rights की एक, एक स्पेशल कैटेगरी कैरेक्टरिस्टिक है कि आप चाहो तो इससे रिलेटेड कोर्ट में भी जाकर केस कर सकते हो, कि मतलब इन्फोर्स कर सकते हो कि मेरे राइट्स को छीना जा रहा है, मुझे बेसिकली न्याय चाहिए, ठीक है। मतलब जैसा मान लो कि गवर्नमेंट ने जैसे आपका घूमने फिरने की आज़ादी छीन ली, जैसे कि एक बार हुआ था नाइन्टीज़ के, याद तो आ नहीं रहा डेट, कि मतलब कोई एक पॉलिटिशियंस थे जिनकी गवर्नमेंट ने क्या किया था कि उनके पासपोर्ट को सीज़ कर लिया था, पासपोर्ट को रख लिया था। पूछने में क्यों रख लिया गया तो बोल रहे थे पब-, हम लोग मतलब ऐसे ही पब्लिक जो पब्लिक वेलफेयर के लिए हमने रखा हुआ है, ठीक है, कि मतलब समाज के लिए अच्छा रहेगा इसलिए रखा हुआ है। तो बेसिकली उस टाइम पर उन्होंने केस किया कोर्ट में, तब जाकर उनका पासपोर्ट वापस मिल गया उनको बेसिकली। तो बेसिकली एक टाइप से देखो तो उस टाइम पर जो गवर्नमेंट थी उनको घूमने फिरने की आज़ादी जो है उनकी कि भैया हमको घूमने फिरने की आज़ादी वो छीन रहे थे उन लोग, ठीक है। तो फिर कोर्ट ने उनको आज़ादी वापस दिला दी। तो ऐसे आप चाहो तो इन्फोर्स कर सकते हो अपने राइट्स को, कि अगर आपका राइट कोई छीन रहा है तो आप चाहो तो उसे इन्फोर्स भी कर सकते हो कोर्ट के अंदर, चाहे हाई कोर्ट हो चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, ठीक है। आप दोनों में जाओ तो कोर्ट कर मतलब फोर्स कर सकते हो, इसे इन्फोर्स कर सकते हो, ठीक है। So all people irrespective of race, religion, caste, caste, sex मतलब gender basically, have been given the right to move the Supreme Court and the High Court for enforcement of their fundamental rights. यानी क्या कि आप कोई भी धर्म के हो, काले हो, गोरे हो, छोटे हो, मतलब कोई भी जात के हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप चाहो तो आप आराम से जा सकते हो सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में। अगर आपके बेसिकली राइट्स को छीना जा रहा है तो वहाँ पर आप एनफोर्स कर सकते हो, मतलब वहाँ पर केस कर सकते हो कि भैया हमारे राइट्स को छीना जा रहा है, हमारे Fundamental Rights को, ठीक है। It is not necessary that the Aggrieved party on its own the force its rights. For instance, poor people may not have mean to do so that, so and therefore in public interest anyone can commence legislation in the court on their behalf. मतलब क्या कि देखो कई बार होता है कि कुछ लोग होते हैं जिनके Fundamental Rights को छीना जा रहा है फिर भी वो कुछ भी नहीं कर पाते। जैसे अगर मान लो कोई गरीब आदमी है, ठीक है, और उसको मान लो कोई नेता है और उसके Fundamental Rights को छीन रहा है, यानी उनको बोलने की आज़ादी नहीं दे रहा है, ठीक है, मतलब कोई भी जैसे गाँव वाँव में रहता है विलेज एरिया में, कि अगर मान लो कोई प-, सरपंच है, ठीक है, और वो मान लो गुंडा उंडा के साथ में ही रहता है, बहुत सारे गुंडे लोग हैं, तो ऐसे टाइम पर देखोगे तो अगर उस टाइम पर अगर वो अपने लोगों के कुछ Fundamental Rights को छीन रहा है, ठीक है, भैया आपको अधिकार नहीं है हमारे विरोध में बोलने का, ठीक है, आपको बोलने की आ-, आज़ादी नहीं है, आपको हमारे परमिशन के बिना हमारे गांव से निकल नहीं सकते, बाहर के लोग हमारे देश में, बेसिकली विलेज में आ नहीं सकते। तो ऐसे टाइम पे देखो अगर कोई मान लो कोई भी अथॉरिटी है जो किसी का भी फंडामेंटल राइट छीन रहा है और वो अगर बोल नहीं सकते, उन मतलब उनके पास उतनी रहता है ना, गरीब लोग के पास उतना मतलब पैसा नहीं है कि जाकर हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में जाकर केस कर ले उससे रिलेटेड, तो ऐसे टाइम पे चाहे तो अगर मान लो कोई दूसरा आदमी है जो उनके Fundamental Rights को छीनते हुए देख रहा है कि हाँ भैया इसके राइट्स को छीना जा रहा है, तो वो चाहे तो पब्लिक इंटरेस्ट में यानी लोगों की भलाई के लिए वो उनके बिहाफ में खुद जाकर केस कर सकता है, ठीक है। तो मतलब कोई और भी चाहे तो केस कर सकता है दूसरों के अगर Fundamental Rights छीने जा रहे हैं तो उससे रिलेटेड कि भैया देखो स-, ये दस बीस लोग हैं जिनके Fundamental Rights को छीने जा रहे हैं, तो इससे रिलेटेड मैं उनके बिहाफ में आया हूँ केस करने के लिए, इन्फोर्स करने के लिए, ठीक है। So this is known as public interest legislation, इसको हम पब्लिक इंटरेस्ट लेगिस्लेशन बोलते हैं, ठीक है, याद रखना है, पेपर में आ सकता है, ओके। अब देखो यहाँ पर आगे क्या बताया गया है। In some cases, High Court judges have acted on their own on the basis of newspaper report. ठीक है, बेसिकली जो हाई कोर्ट के जजेस होते हैं वो कभी कभार जो रहता है वो न्यूज़पेपर की रिपोर्ट्स के ऊपर भी बेसिकली कर देते हैं। मतलब क्या कि अगर मान लो कोई भी Fundamental Rights के रिलेटेड कोई भी केस नहीं है, मतलब आपके मान लो Fundamental Rights छीने जा रहे हैं, आपके अधिकार छीने जा रहे हैं, गवर्नमेंट मान लो आपकी अधिकार छीन रही है, लेकिन कोई भी केस करने नहीं आ रहा हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में, उतना पैसा ही नहीं है भैया, सब गरीबी है और कोई दूसरा भी उनके लिए नहीं आ रहा है, तो ऐसे टाइम पर अगर हाई कोर्ट का जो जज रहेगा अगर वो मान लो न्यूज़पेपर में ऐसा कुछ पढ़ता है तो वो भी चाहे तो ऐसा कुछ कर सकता है, मतलब उनसे रिलेटेड, मतलब कोई अगर मान लो केस करने नहीं भी आए तो वो भी चाहे तो उससे रिलेटेड जजमेंट दे सकता है कि भैया अभी अभी मैंने न्यूज़ पढ़ा कि देखो ये जो फलाना नेता था उसने इतने लोगों के राइट्स को छीना हुआ है, ठीक है। तो ऐसे टाइम पर वो उससे रिलेटेड कर सकता है कि भैया उस नेता को बुलाओ, उससे जो भी उसने गलती की है उससे बोलो माफ़ी मांगो और बेसिकली जो भी राइट्स है उसको वापस करो, ठीक है। तो ऐसा भी किया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली हमारा ये जो थ-, इसका सेकेंड कैरेक्टरिस्टिक यही है हमारे Fundamental Rights का कि आप चाहो तो अपने जितने भी राइट्स है, अगर आपका राइट्स कोई छीनता है तो आप चाहो तो उसे एनफोर्स भी कर सकते हो, यानी कोर्ट में भी जा सकते हो, चाहे हाई कोर्ट हो या फिर सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है। और सुप्रीम कोर्ट का तो बेसिकली जजमेंट वो सबसे ऊपर ही होता है, अगर सुप्रीम कोर्ट ने आपको बोल दिया जो तो आपको करना ही रहता है, ठीक है। किसी नेता को बोल दिया भैया तुम आपको रिजाइन मारो, तो मतलब जो वो बोल देगा वो मानना ही पड़ता है सुप्रीम कोर्ट की बात, ठीक है। तो बहुत सारा इंपॉर्टेंट रहता है उसकी बात मानना।
तो वहाँ पर जाओ चाहो तो आप जाकर मतलब बेसिकली एनफोर्स कर सकते हो कि भैया मेरे राइट छीने। उसके बाद देखो बेसिकली हमारा जो बेसिकली थर्ड कैरेक्टरिस्टिक है Fundamental Rights के कॉन्स्टिट्यूशन का, वो है protection against violation of human rights. कि अगर देखोगे कि आपके जितने भी Human rights है, जैसे कि अगर आप देखते हो आर्टिकल 17 है, ठीक है, आर्टिकल 17 क्या कहता है कि आपको छुआछूत का जो है कोई भी मतलब आपको ऐसा नहीं बोल सकता भैया तू छोटी जात का है भाग इधर से, ठीक है, या फिर तू छोटी जात का मेरे को छूना मत, तो ऐसी कोई भी उसकी अबोलिशन नहीं कर सकता, वैसे मतलब कह सकते हो कोई भी उसका अनटचेबिलिटी को प्रैक्टिस नहीं कर सकता है कि कोई मतलब छुआ छुआछूत की बीमारी नहीं दिखा, दिखा सकता है, तू छोटी जात का मेरे को छूना मत, ठीक है, पहले होता था लेकिन अब नहीं कर सकते ऐसा, ठीक है। तो अगर ऐसा कोई करते हुए मिल जाता है, कोर्ट अगर पकड़ लेता है, पुलिस देख लिया भैया तू छुआछूत दिखा रहा है, या फिर मान लो पुलिस ही को आप बोल दिए ये तुम मेरे को छूना मत, तू छोटी जात का पुलिस है, ठीक है, तो ऐसे टाइम पर पुलिस आपको तुरंत जेल में डाल सकता है। आर्टिकल 17 कहता है कि भैया कोई ऐसा कर नहीं सकता जिसके से आपको तुरंत सजा मिल सकती है। तो एक टाइप से देखोगे तो ये आपके Human rights को वायलेट होने से बचाता है, प्रोटेक्ट करता है, यह हमारा फंडामेंटल राइट, ठीक है। तो बेसिकली ये है। जैसे कि और भी एग्जांपल देखोगे तो घर में देखोगे मतलब या फिर कहीं पे भी देखोगे जेंडर बायस होता है, लड़का लड़की में भी भेदभाव किया जाता है, तो वहाँ पर भी बेसिकली उसको होने से भी बचाया जा सकता है, ठीक है। आर्टिकल 15 कहता है कि आपको किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा, चाहे वो जेंडर हो या फिर रेशो मतलब भी चीज़ के ऊपर, कलर के ऊपर हो या फिर कास्ट रिलीजन, किसी भी चीज़ के ऊपर भेदभाव नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो वही चीज़ कहता है यहाँ पर देखो लिखा भी है कि the fundamental rights help not only protection but also the prevention of gross violation of the human rights. कि मतलब जितने भी लोग हैं, अब जैसे मान लो एक आदमी को मैंने सजा दे दी कि भैया ये कि ये छुआछूत दिखा रहा था, इसको जेल में डाल दिया गया और उसको एक साल की सजा मिल गई, तो दूसरे लोग उसको देखकर वायलेशन नहीं करेंगे, दूसरे लोगों के राइट्स नहीं छीनेंगे, उनको छुआछूत का नहीं बोलेंगे, जिसकी वजह से देखोगे तो हम पूरे जितने भी लोग हैं उन सबके जो राइट्स उनको बचाते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं, प्रिवेंट करते हैं, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा देखो तो अच्छा बात है, तीसरा यही कैरेक्टरिस्टिक है। बट यहाँ पर लिखा गया आगे कि but today there are shocking act of communal violation, child abuse, gender bias and such other violation of human rights mainly due to poor enforcement of law, cheap politics and poor governance. मतलब क्या है यहाँ पर देखो कि आज के टाइम पर अगर आप देखते हो तो काफ़ी सारी जगह पर देखोगे तो वैसे तो है भैया कि मतलब आप अपने राइट्स के रिलेटेड झगड़ा झगड़ी कर सकते हो, भैया हमारे राइट्स क्यों छीने जा रहे हैं यहाँ पर, बट कई जगह पे आप देखोगे तो आपके राइट्स को छीना भी जाता है, वायलेट भी किया जाता है और आप कुछ नहीं करते हो, ठीक है, आप कुछ कर नहीं पाते हो। जैसे कि अगर आप देखोगे नॉर्मली घर के अंदर देख लो, घर के अंदर अगर मान लो लड़का लड़की पैदा, दो एक लड़का एक लड़की है, तो घर वाले कई जगह पे मतलब थोड़ा बहुत भेदभाव कर देते हैं कि भैया लड़की है इसको तो डायरेक्ट ससुराल, ससुराल जाना है, तो पढ़ा लिखा के क्या फ़ायदा, मतलब गाँव में ज़्यादा होता है, शहरों में तो उतना नहीं होता है, फिर, फिर भी थोड़ी बहुत चीज़ों में भेदभाव हो जाता है, लड़की से बर्तन वो सारी चीज़ें मंजवाते हैं और लड़के से नहीं कुछ भी काम करवाते हैं, ठीक है। तो ये जो जेंडर बायस है वो देखो घर में होता है। अब ऐसे टाइम पर देखो घर वाले लड़की जो है वो चाहे तो केस कर सकती है, भैया मैं जा रही हूँ सुप्रीम कोर्ट में, घर वालों के ऊपर केस करूँगी, मेरे साथ भेदभाव किया जा रहा है, ठीक है। लेकिन देखोगे तो नहीं करते हैं, ठीक है। क्यों नहीं करते? एक तो उनके पास उनको खुद ही नहीं पता होता है कि भैया मैं यहाँ पे मेरे राइट्स को छीने जा रहे हैं, मेरे हक को छीना जा रहा है, और साथ ही में वो मतलब बेसिकली करते भी नहीं है, ठीक है। ऐसे ही देखोगे तो अगर देखो आर्टिकल 15 कहता है भैया आप धर्म से रिलेटेड कुछ भी मतलब किसी का भी मतलब बेसिकली इनइक्वालिटी भेदभाव नहीं कर सकते हो, ठीक है। लेकिन आप देखोगे तो जो नेता लोग होते हैं, काफ़ी सारे नेता होते हैं जो धर्म के ऊपर ही बोलते हैं या फिर जाति के ऊपर ही बोलते हैं, भैया ये जाति वाले हमको परेशान कर रहे हैं, हम मैं जब नेता बन जाऊंगा तो भैया आपको हम अपने जाति वालों के लिए ये करेंगे, हम अपने धर्म वालों के लिए ये करेंगे, जितने भी हमारे ये भाई लोग हैं उनको मदद करेंगे और इन लोगों को हम भगा देंगे यहाँ से, ठीक है। जैसे महाराष्ट्र में देखोगे तो काफ़ी सारे नेता रहते हैं जो इसी के ऊपर बयान देते रहते हैं कि जैसे महाराष्ट्र के अंदर जितने भी यूपी बिहार वाले लोग हैं वो हमारे मतलब महाराष्ट्र को गंदा कर रहे हैं, इनको हम हमको नेता बनाओ, हम इन सबको भगा देंगे महाराष्ट्र से, ठीक है। मतलब ऐसे काफ़ी सारे नेता भाषण देते रहते हैं, ओके। तो आप ऐसे देखोगे तो इसके वजह से देखोगे तो ये जो हमारा बेसिकली Human rights है ये एक टाइप से देखो वायलेट हो ही जाता है किसी भी। बट तीसरा कैरेक्टरिस्टिक यही है इसका कि बेसिकली Human rights जो है उसको हम वायलेशन होने से बचा सकते हैं, हमारे Fundamental rights इतना पावर देते हैं, ठीक है, कि आपका Fundamental rights कोई भी छेड़छाड़ी नहीं करेगा, छेड़छाड़ी करेगा तो उसको लॉ जो रहेगा वो सजा देगा, ठीक है। उसके बाद देखो इसका फोर्थ कैरेक्टरिस्टिक क्या होता है, वो होता है एप्लीकेबिलिटी। मतलब क्या कि देखो ये जो Fundamental rights है ये कहाँ कहाँ पे अप्लाई किया जा सकता है, मतलब किन किन लोगों पे अप्लाई किया जा सकता है। तो नॉर्मली देखो तो हर एक के ऊपर यूनिवर्सल है कि जितने भी इंडियन सिटीजन है, जितना भी इंडिया के लोग हैं वो सब के सब, चाहे वो लड़का हो लड़की हो, छोटी जात के हो बड़ी जात के हो, सबके ऊपर ये Fundamental rights एप्लीकेबल है, सबके लिए राइट्स, सब इनका इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर लिखा गया है कि the rights emphasize on the fundamental unity of India by guaranteeing to all citizen the access and use of the same facilities irrespective of background. Some fundamental rights apply for persons of any nationality whereas other are available only to the citizen of India, ठीक है। यहाँ पर बताया क्या गया है कि देखो हमारे जो Fundamental rights है बेसिकली देखो तो ये तो सबके लिए है कि जितने भी लोग हैं सब आराम से, चाहे वो छोटे हो काले हो गोरे हो कोई भी हो, सबके सब ये Fundamental rights को इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे वो उम्र में कम भी हो तो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बट यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं कि हमारे कुछ ऐसे राइट्स हैं जो कि हमने सिर्फ और सिर्फ अपने सिटीजन्स के लिए ही रखा है, और कुछ ऐसे राइट्स है जो कि बेसिकली विदेशियों के लिए भी है, ठीक है। अगर देखोगे तो जितने भी विदेशी, अगर मान लो विदेश के हो तो आपके पास Article 15 का कोई हक नहीं है, ठीक है, Article 16 का भी कोई हक नहीं है, और देखोगे तो लगभग Article 19 का भी हक नहीं है, ठीक है। बेसिकली देखोगे तो Article 15 का हक क्यों नहीं है कि देखो Article 15 क्या कहता है, आपके साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं होगा, ठीक है, चाहे आप काले हो गोरे हो, कोई भी प्लेस ऑफ बर्थ हो, चाहे आप विदेशी क्यों ना हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। मतलब बेसिकली वहां पर विदेशी वर्ड का इस्तेमाल नहीं किया है Article 15 के अंदर, वहां पर इस वर्ड का इस्तेमाल किया गया है प्लेस ऑफ बर्थ, कि आपका प्लेस ऑफ बर्थ के ऊपर भी किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं होगा, ठीक है। तो ऐसे टाइम पर अगर मान लो, अब जैसे कोई मान लो विदेशी आता है, ठीक है, और विदेश से वो आया हुआ है, तो गवर्नमेंट अगर मान लो उससे ज़्यादा टैक्स लेती है, भैया विदेशी है ज़्यादा टैक्स ले रही है मान लो उससे, तो ऐसे टाइम पर वो आदमी हो सकता है ना, बोल सकता है कि भैया आप मेरे साथ भेदभाव करो। Article 15 क्या कहता है कि आप प्लेस ऑफ बर्थ के ऊपर भेदभाव नहीं कर सकते, मैं अमेरिका में पैदा हुआ हूँ तो मेरा प्लेस ऑफ बर्थ अलग है, इसके वजह से आप मेरे साथ भेदभाव कर रहे हो। तो इसलिए बेसिकली हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वाला क्या किया कि बेसिकली उनके वो राइट्स ही 15 का हक ही नहीं उनके पास, उनके साथ बेसिकली हम भेदभाव कर सकते हैं, ठीक है, किसी भी चीज़ के ऊपर। तो ये मतलब उनको कुछ कुछ आर्टिकल्स के राइट्स नहीं दिए गए, कुछ कुछ Fundamental rights उनको नहीं मिले बाहर देश वालों को, ठीक है। तो वहाँ पर एप्लीकेबिलिटी यहाँ पर बताई जा रही है कि हमारे कुछ Fundamental rights है जो कि बेसिकली सबके लिए है और कुछ ऐसे भी राइट्स है जो कि बेसिकली हम अपने सिर्फ सिटीजन्स को ही देते हैं, बाहर देशों को लोगों को नहीं देते वो राइट्स, ठीक है। जैसे आर्टिकल 15 हो गया, आर्टिकल 16 हो गया, तो ये सारे राइट्स हो गए, ठीक है। जैसे आर्टिकल 16 है बेसिकली जॉब से रिलेटेड कि आप चाहो तो मतलब हर एक नागरिक जो रहेगा देश का उसके पास ये हक है बिना किसी भेदभाव का उसको सरकारी नौकरी मिल जाएगी, गवर्नमेंट की जो जॉब रहेगी, ठीक है, मतलब मिल सकती है अगर वो चाहे तो, किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा भैया छोटी जात का है बड़ी जात का है, ठीक है, और प्लेस ऑफ बर्थ के ऊपर भी। बट यहाँ पर फिर से वही बात आती है, मान लो कोई अमेरिका का आता है या फिर मान लो पाकिस्तान का ही आ गया कोई, बोला भैया आपका भेदभाव नहीं होने वाला है, आर्टिकल 16 का हक है मेरे पास भी, तो मेरे को भी फिर सरकारी नौकरी दे दो, जॉब दे दो भैया, इसरो में दे दो या फिर मिसाइल डिफेंस में दे दो जॉब, ठीक है, आर्मी में मेरे को जॉब दे दो। तो इसलिए बेसिकली क्योंकि आप ऐसे देखोगे तो आप मान लो कोई पाकिस्तानी आर्मी में जॉब ले लिए तो वो तो अपने ही देश के लोगों को, अपने ही आर्मी वालों को मार देगा, ठीक है। तो इसलिए देखोगे तो इसलिए आर्टिकल 16 बेसिकली आपको, क्योंकि यहाँ पर आपको सरकारी जॉब का बेसिकली देता है राइट कि आपके पास हक है इसका भी, तो इसलिए इसको भी नहीं दिया गया है विदेशी लोगों को, ठीक है। तो बेसिकली ऐसे कुछ कुछ राइट्स है जो सिर्फ देश को लोगों को ही दिया गया, सिटीजन्स को ही दिया गया है, ठीक है। So on the other hand freedom of speech and expression and freedom of resid and settle in any part of the country are reserved to citizens alone, ठीक है, including non resident of the Indian citizens. The right to equality and to matter of public employment can not be confined to overseas citizen of India. मतलब वही आर्टिकल 15 16 जो है वो बाहर के देशों के लिए नहीं है, सिर्फ इंडियन सिटीजन्स के लिए। वहीं पे अगर देखोगे घूमने फिरने की आज़ादी और बोलने की आज़ादी तो थोड़ा बहुत आपके पास वो भी है, लेकिन आप सरकार के विरुद्ध में भी कुछ नहीं बोल सकते, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, ओके। तो हमारे फोर्थ है बेसिकली एप्लीकेबिलिटी, कि मतलब फोर्थ कैरेक्टरिस्टिक यही है Fundamental Rights का कि ये जो Fundamental Rights है ये बेसिकली हम सिटीजन्स के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हैं और विदेश से भी अगर कुछ लोग आते हैं तो उनके लिए भी हमने कुछ राइट्स रखे जो वहाँ पर अप्लाई किए जा सकते हैं। उसके बाद देखो बेसिकली हमारा जो फिफ्थ कैरेक्टरिस्टिक है Fundamental Rights का वो है इन्फोर्समेंट अगेंस्ट इंडिविजुअल्स, ठीक है। अब देखो इसका मतलब क्या होता है, तो इन्फोर्समेंट अगेंस्ट इंडिविजुअल का मतलब होता है बेसिकली देखो कि जैसे कि अभी देखो हमने इसका सेकंड कैरेक्टरिस्टिक देखा था कि भैया आप जो है अगर मान लो आपके राइट्स को छीने जाता है तो आप चाहो तो उसके रिलेटेड सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में भी जा सकते हो, ठीक है। अब देखो नॉर्मली आपके राइट्स को छीनता कौन है, तो ज़्यादातर जो आपके राइट्स को छीनते हैं वो होते हैं हमारे स्टेट, यानी हमारे जो गवर्नमेंट होती है वो आपकी राइट्स को ज़्यादातर छीनते हैं, ठीक है। जैसे कि देखो आपका ये राइट है, बेसिकली आपका ये राइट है कि आप जो है बेसिकली जैसे आपके पास ये हक है कि आपके पास बोलने की आज़ादी है, ठीक है, या फिर आपके पास घूमने फिरने की आज़ादी है, ठीक है। तो नॉर्मली देखोगे तो घूमने फिरने की बोलने की आज़ादी आपकी नॉर्मल पीपल आपसे नहीं छीनता है, ठीक है, आपसे गवर्नमेंट ही आपसे छीन लेती है। जैसे आपका पासपोर्ट सीज कर लिया, ठीक है, पासपोर्ट मान लो गवर्नमेंट में रख लिया आपने, गवर्नमेंट दे ही नहीं रहा आपको पासपोर्ट, तो यहाँ पर आपकी घूमने फिरने की आज़ादी छीन जाती है। तो ऐसे टाइम पर आप चाहो तो कोर्ट में जा सकते हो, केस कर सकते हो, ठीक है। अब कुछ ऐसे भी आर्टिकल्स है आपके Fundamental Rights है जो खाली गवर्नमेंट नहीं छीनती है, हो सकता है वो राइट्स जो है वो नॉर्मल पीपल भी आपसे छीन सके, मतलब आपका आस पड़ोस के लोग भी आपसे वो राइट्स को छीन सकते हैं। तो ऐसे टाइम पर जब आप एनफोर्समेंट करते हो तो वो एनफोर्समेंट कहलाता है एनफोर्समेंट अगेंस्ट इंडिविजुअल, यानी कोई आदमी है जिसने आपके राइट्स को छीना है तो आप उसके अगेंस्ट में एनफोर्स कर रहे हो कोर्ट में कि भैया इस आदमी ने मेरा राइट छीना है, ठीक है। जैसे कि आर्टिकल 17 है एबोल्यूशन ऑफ अनटचेबिलिटी, वो क्या कहता है भाई कि कोई भी आदमी जो है वो ऐसा नहीं कह सकता कि छोटी जात को बोल नहीं सकता कि भैया तू मेरे को छूना मत, तू छोटी जात का आदमी है, ठीक है, तो अनटचेबिलिटी को कर नहीं सकता है। अब अगर मान लो आपका कोई पड़ोस में आदमी है, मान लो कोई पंडित है और आपको बोले, तू छोटी जात का है, मेरे को छूना मत, तो ऐसे टाइम पर आप चाहो तो उससे केस कर सकते हो, एफ आई आर कर सकते हो कि भैया देखो ये आदमी जो था इसने मेरे को मतलब बोला कि मतलब तू मेरे को छू नहीं सकता, अनटचेबिलिटी कर रहा था ये, इसको जेल में डालो, ठीक है। तो बेसिकली जब आप ये करते हो अपने राइट्स को पाने के लिए तो उसको हम बोलते हैं एनफोर्समेंट अगेंस्ट इंडिविजुअल, ठीक है, कि आप इंडिविजुअल के अगेंस्ट में भी एनफोर्समेंट कर सकते हो, ठीक है, केस कर सकते हो कि भैया इस आदमी ने मेरे को पर किया, गवर्नमेंट ने नहीं मेरा राइट्स छीना है, इस आदमी ने मेरा हक छीना, मेरा आर्टिकल 17 छीन रहा था ये, मेरे को अनटचेबिलिटी कर रहा था ये, ठीक है। तो ऐसे टाइम पर जो पुलिस वाले रहेंगे उसको पकड़ के लेके जाएंगे, एक साल की जेल लगभग हो जाती है और एक डेढ़ लाख का जुर्माना भरना पड़ जाता है, ठीक है। तो मतलब ये सारी चीज़ें हो जाएगी आपकी, ठीक है। तो बेसिकली इसका फिफ्थ कैरेक्टरिस्टिक है कि fundamental rights primarily protect individual from any arbitrary state action but some rights are enforceable against individual, कि मतलब बेसिकली कुछ ऐसे राइट्स होते हैं जो कि इंडिविजुअल के अगेंस्ट में हम बेसिकली कर सकते हैं कि कुछ ऐसे नॉर्मली देखोगे तो ज़्यादातर राइट्स स्टेट जो रहती है, मतलब गवर्नमेंट हो गई, चाहे स्टेट गवर्नमेंट लोकल गवर्नमेंट, वो आपसे छीनती है। बट कुछ ऐसे भी राइट्स होते हैं जो आपसे इंडिविजुअल लोग भी, मतलब नॉर्मल लोग भी आपसे छीन सकते हैं आपके राइट्स को, तो आप चाहो तो उनसे अगेंस्ट में भी इन्फोर्स कर सकते हो कोर्ट में, ठीक है, कि भैया इस आदमी ने मेरा राइट्स छीना, जैसे एग्जाम्पल वही सारी चीज़ें दी गई है, ठीक है। सो बेसिकली हमारे फिफ्थ कैरेक्टरिस्टिक है। उसके बाद देखो अब जो इसका सिक्स्थ बेसिकली कैरेक्टरिस्टिक है वो है amendment to the right. Basically देखो अमेंडमेंट टू राइट क्या मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि देखो हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जितने भी राइट्स दिए गए Fundamental rights, उसको हम चेंज नहीं कर सकते, मतलब उन राइट्स को ख़त्म नहीं कर सकते। जैसे आपको बोलने की आज़ादी है तो कोई नेता उसे ख़त्म नहीं कर सकता, ठीक है। तो वही बेसिकली यहाँ पर बताया गया है कि the rights guaranteed under the constitution of India, कि मतलब हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है इंडिया का उसने गारंटी दिया है भैया कि आपके ये सारे Fundamental rights है, तो are fundamental as they been incorporated into the fundamental law of the land and are enforceable into the court, ठीक है, कि आप चाहो तो इसको कोर्ट में इन्फोर्स भी कर सकते हो कि अगर आपके राइट्स को छीना जाता है तो आप चाहो तो सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हो, भैया मेरे राइट्स को छीना जा रहा है, और सुप्रीम कोर्ट नहीं तो हाई कोर्ट में भी जा सकते हो, ठीक है। अब लेकिन देखो यहाँ पर एक प्रॉब्लम आ जाती है कि however this does not mean that they are absolute, they are subject to constitutional amendment. मतलब क्या कि देखो बेसिकली यहाँ पर ये ज़रूरी नहीं है कि आप, मतलब ऐसा नहीं है कि आप इन राइट्स को छेड़ ही नहीं सकते, थोड़ा बहुत भी चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। चेंज किया जा सकता है थोड़ा बहुत अगर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पब्लिक इंटरेस्ट की बात आ जाती है। कैसे चेंज किया जा सकता है, तो बेसिकली हम इसे Fundamental rights को डायरेक्टली नहीं चेंज करेंगे, हम अपने कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अमेंडमेंट कह सकते हो लाने के लिए हम असेंबली के अंदर जाएंगे, जो हमारा पार्लियामेंट है वहां से परमिशन लेंगे, अगर 50% से ज़्यादा वोट दे देते तब उसमें कुछ अमेंडमेंट ला सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, ठीक है।
जैसे कि 1978 में देखोगे तो हमारा जो राइट टू प्रॉपर्टी है वो एक फंडामेंटल राइट था, लेकिन उसको चेंज करके एक लीगल राइट बना दिया गया, ठीक है। तो थोड़ा बहुत चेंज करने का हमारे पास राइट रहता है, बट देखोगे तो उसको खत्म करने का हमारे पास डायरेक्टली नहीं कि भैया आप बोलने की आज़ादी हम खत्म कर रहे हैं, ये फ्रीडम राइट खत्म कर दे रहे हैं, ठीक है। तो आप अमेंडमेंट नहीं कर सकते डायरेक्टली, ठीक है, लेकिन थोड़ा बहुत चाहो तो कर भी सकते हो, अगर आप पार्लियामेंट में चले जाते हो तो वहाँ से हो जाता है, ठीक है। उसके बाद देखो अब जो सेवन कैरेक्टरिस्टिक है Fundamental Rights का वो है सस्पेंशन ऑफ राइट। सस्पेंशन का मतलब होता है टेम्पोरली जो रोक लगाते हैं भैया कि आपके Fundamental Rights को रोका जा रहा है, तो ठीक है बेसिकली तो सस्पेंशन ऑफ राइट्स के आपके राइट्स को कुछ समय के लिए रोक भी सका, रोक भी दिया जा सकता है, ठीक है। अब क्यों रोका जाएगा, तो देखो कई कबार होता है, जैसे आप, जैसे आपके पास मान लो घूमने फिरने की आज़ादी है, आपके पास बोलने की आज़ादी है, ठीक है, आपके पास ये सारी आज़ादी है, ठीक है। अब कल को मान लो वर्ल्ड वॉर हो जाती है, जैसे अभी कोरोना ही फैला था, तो अभी देखोगे तो आपके पास घूमने फिरने की आज़ादी थी, लेकिन पुलिस आपको जबरदस्ती घर के अंदर भर रही थी, घर से बाहर मत निकलो, गवर्नमेंट आपको बोल रही थी घर से जो बाहर निकलेगा 500 का फाइन लेंगे आपसे। तो यहाँ पर देखो आपसे घूमने फिरने की आज़ादी छीन रहे थे ना उन लोग टाइप से देखोगे तो। अगर मान लो कभी भी देश के ऊपर कोई आपातकाल आ जाता है, कोई भी बहुत बड़े प्रॉब्लम आ जाती है देश के ऊपर, कोई नेशनल इमरजेंसी आ जाती है, मान लो वॉर चालू हो गई है, लड़ाई झगड़े चालू हो गए, तो ऐसे टाइम पर गवर्नमेंट चाहे तो आपके कुछ Fundamental Rights को छीन भी सकता है, मतलब एक टाइप से कह सकते हो उनको कुछ टाइम के लिए सस्पेंड भी कर सकता है, मतलब रहता है ना रोक लगा सकता है कि अभी के लिए आपके Fundamental Rights को छीना जा रहा है। जैसे कि कोरोना में हुआ था, लोगों को घूमने फिरने नहीं दिया जा रहा था, ठीक है, लोगों को मतलब एक टाइप से देखो घूमने फिरने की रोक दे दी गई थी, आप घूम फिर नहीं सकता, विदेश नहीं जा सकते, विदेश से कोई आ नहीं सकता है, ठीक है, तो आपको घूमने फिरने की आज़ादी Fundamental Rights छीन लिए गए थे, ठीक है। तो बेसिकली आप सस्पेंड भी कर सकते हो। तो यहाँ पर बताया गया था state of the national emergency, कि अगर कोई नेशनल इमरजेंसी आ जाती है तो has an adverse effect on this right, यानी ये जो राइट्स है हमारे Fundamental Rights बेसिकली इसके ऊपर थोड़े बहुत अफेक्ट्स मतलब थोड़े बहुत प्रभाव पड़ते हैं कि under such state the right confirm article 19, मतलब बेसिकली जो हमारे आर्टिकल 19 से उसके जितने भी बेसिकली आपके अधिकार है, जैसे आपको बोलने की आज़ादी है, आपके पास घूमने फिरने की आज़ादी है, आपके पास असेंबली बनाने की आज़ादी है, तो ये सारे राइट्स को देखोगे तो छीन लिए जाते हैं किसी भी प्रकार के अगर कोई नेशनल इमरजेंसी आती है तब, ठीक है। तो रिमेन सस्पेंड, इसको सस्पेंड कर दिया जाता है। Hence in such a situation the legislatory may make laws which go against the right given in article 19, ठीक है। तो अगर उस टाइम पर हो सकता है कि जो पार्लियामेंट है या फिर जो बेसिकली हमारा लोकसभा, राज्यसभा या फिर विधानसभा है, वहाँ पर कुछ ऐसे कानून बन सकते हैं उस टाइम पे कि भैया अभी के लिए आपके राइट्स को छीने जाए। जैसे कोरोना के टाइम पे घूमने फिरने की आज़ादी बंद की जा रही थी, ठीक है। चाइना में देखोगे तो वहाँ पर अभी भी बंद है, लोग लॉकडाउन अभी भी चल रहा है, ठीक है। तो लॉकडाउन में देखोगे तो आपके घूमने फिरने की आज़ादी छीन ली गई थी, क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक बहुत बड़ा आपातकाल आ गया, मतलब प्रॉब्लम आ गई थी देश के अंदर, कोरोना फैल गया था इसके वजह से, ठीक है। तो ऐसा कोई सिचुएशन आता है तब आपके राइट्स को छीना जा सकता है, और खास करके इस टाइम पर आपका Article 19 जो है वो राइट छीने जाते हैं, क्योंकि यहीं पर आपके ज़्यादातर फ्रीडम्स है, ठीक है। तो यहाँ पर आपके छीने जाते हैं। Hence ये बेसिकली यहाँ पर लिखा गया है also the present president may by order suspend the right to remove court for the enforcement of their right as well. ठीक है, बेसिकली देखो ये जो राइट्स, पहली बात समझो, ये राइट्स को सस्पेंड करता कौन है। देखो अगर मान लो आपको कोई भी फंडामेंटल राइट है, ठीक है, अगर आपको किसी भी प्रकार के राइट के अंदर कोई भी सस्पेंशन लाना है, रोक लाना है, ठीक है, तो उसको राइट को सस्पेंड करने के लिए यानी रोकने के लिए कुछ समय के लिए टेम्पररी रोक लगाने के लिए जो रोक लगा सकता है वो होता है बेसिकली हमारा देश का प्रेसिडेंट। ठीक है, अगर प्रेसिडेंट चाहे तो किसी भी के भी फंडामेंटल राइट्स को रोक सकता है किसी भी आपातकाल में, मतलब कोई भी अगर नेशनल इमरजेंसी आ जाती है तब वो चाहे तो किसी भी आदमी का या फिर कितने भी लोगों का जो उनके बेसिकली फंडामेंटल राइट्स है उनको कुछ समय के लिए सस्पेंड कर सकता है, रोक सकता है। ठीक है, जैसे कि 1975 में आपको दिखेगा कि उस टाइम पर देखोगे तो 1975 में जो बेसिकली इंदिरा गांधी थी, तो उन्होंने क्या किया था बेसिकली उस टाइम पे एक मीसा एक्ट था बेसिकली कि वो बेसिकली कहता क्या था, बेसिकली वो डिटेंशन को बताओ, एक टाइप से वो भी फंडामेंटल राइट ही है। तो बेसिकली डिटेंशन क्या कहता है, फंडामेंटल राइट्स बेसिकली डिटेंशन कहता है कि आपने कोई भी क्राइम नहीं किया फिर भी आपको जेल में डाला जा सकता है। तो आपका फंडामेंटल राइट है, आपको घूमने फिरने की आज़ादी है वैसे तो, तो ये आपका फंडामेंटल राइट देखोगे तो 1975 में छीन लिया गया था। ठीक है, वहाँ पर बेसिकली ये घोषणा कर दी गई कि अभी कुछ समय के लिए बेसिकली यहाँ पर नेशनल इमरजेंसी की वजह से हम क्या कर रहे हैं कि मतलब जितने भी आपके राइट्स हैं वो कुछ समय के लिए कुछ छीन रहे। तो काफ़ी सारे नेता जो थे अपोजिशन पार्टी के 1975 में, तो देखो काफ़ी सारे नेताओं को बंद कर दिया गया था जेल के अंदर और काफ़ी समय तक के लिए बंद कर दिया गया था, एक डेढ़ साल के लिए बंद हो गए थे, दो साल तक वो इमरजेंसी चली थी। तो मतलब देखोगे तो बेसिकली यहाँ पर होता क्या है कि जो हमारा प्रेसिडेंट है वो चाहे तो कुछ भी मतलब जितने भी फंडामेंटल राइट्स हैं उनमें से कुछ फंडामेंटल राइट्स को चाहे तो कुछ समय के लिए सस्पेंड भी कर सकते हैं। ठीक है, मतलब कुछ समय के लिए रोक लगा सकता है उसके अंदर। और अगर टेम्पररी रोक लगाना है तो प्रेसिडेंट करेगा, और अगर परमानेंट रोक लगाना है यानी कि हमेशा के लिए उस राइट को खत्म कर देना है या फिर हटा देना वहाँ से फंडामेंटल राइट से, तो उस टाइम पर अगर वो चाहे तो बेसिकली वो करने के लिए हमें जो हमारा पार्लियामेंट रहता है वहाँ से परमिशन लेनी पड़ती है। वहाँ पर जितने भी लोग रहते हैं अगर फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा वोट दे देते हैं, ठीक है भैया ये ठीक बात है, इसको ख़त्म करो ये राइट्स को, तब ख़त्म किया जा सकता है। ठीक है, जैसे कि 370 हटाया गया था कॉन्स्टिट्यूशन से, वैसे ही। ठीक है, तो अगर हमको टेम्पोररी रोक लगाना रहता है तो प्रेसिडेंट लगाता है, और अगर हमको परमानेंट रोक लगाना रहता है अपने कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, हटा देना रहता है किसी आर्टिकल को, तो वो बेसिकली पार्लियामेंट लगाता है। ठीक है, असेंबली जो रहती है हमारी वो लगाती है। ओके, उसके बाद देखो इसका एट कैरेक्टरिस्टिक क्या है, तो बेसिकली क्लासिफिकेशन है। मतलब क्या कि देखो अब ये जो फंडामेंटल राइट्स है इसको हमने क्लासिफिकेशन करने के लिए यानी और अच्छे से समझने के लिए इसको हमने कुछ आर्टिकल्स में डिवाइड करके बांट दिया है। मतलब क्या कि हमारे फंडामेंटल राइट्स जो है वो बेसिकली आपके अधिकारों में बात करते हैं, आपको कौन से कौन से अधिकार है, आपको कौन से कौन से राइट्स है, ठीक है, और कौन से कौन से फ्रीडम्स है, ये सारी चीज़ों के बारे में, ठीक है। बट ये जो राइट्स है अगर आप इसके अंदर और भी देखोगे तो यहाँ पर कुछ राइट्स को और सारा कैटेगराइज किया जा सकता है ताकि हम और अच्छे से समझ सकें कि कौन से राइट्स किस चीज़ के बारे में। तो इसलिए बेसिकली हमारे आर्टिकल 14 से लेकर आर्टिकल 32 तक बेसिकली उनको हमने कुछ क्लासिफिकेशन के नाम पे कुछ हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया है। ठीक है, जैसे कि आर्टिकल 14 से लेकर आर्टिकल बेसिकली हमारा 18 तक राइट टू इक्वालिटी के ऊपर है कि भैया हमें भेदभाव का मतलब किसी भी प्रकार का इक्वालिटी के ऊपर भेदभाव नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो वो सारी चीज़ों के बारे में। तो इसी तरह से हमने जितने भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आर्टिकल्स है, आर्टिकल 32 तक, उनको बेसिकली छः कैटेगरी से बेसिकली छः कैटेगरीज में हमने डिवाइड कर दिया है गया है, ठीक है। Article 31 basically right to property है, क्योंकि वो हट चुका है अब, तो इसलिए यहाँ पर नहीं दिख रहा है आपको, ठीक है। बेसिकली छः ही यहाँ पर दिख रहा है। ऐसे तो पहले 7 था, लेकिन 1978 में जब इसको चेंज किया गया तो इसको हटा दिया गया था, ठीक है। तो उसको लीगल एक राइट बना दिया गया, Fundamental Rights से हटा दिया गया था राइट टू प्रॉपर्टी को, ठीक है। तो इसलिए अब छः ही इधर है, ओके। सो यहाँ पर बेसिकली हमारे जितने भी बेसिकली Fundamental Rights के कैरेक्टरिस्टिक्स है वो फिनिश हो जाते हैं। मे बी आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होगी। अब अगर आपको किसी भी प्रकार का डाउट है या फिर कोई भी चीज़ अब आपको क्लियर नहीं हुई है या फिर कोई भी डाउट रहता है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जो भी आपके डाउट्स रहेंगे पूछ सकते हो। और अगर आपको फिर भी कोई भी प्रॉब्लम रहेगी तो आप पूछ लेना कमेंट सेक्शन के अंदर। एंड अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। अब देखो बेसिकली इसका जो नेक्स्ट लेक्चर है वो बेसिकली वो हम लेने वाले हैं कि मतलब बेसिकली आर्टिकल 14 सब डायरेक्टली हम लोग शुरू करेंगे कि हमारे जो राइट टू इक्वालिटी उसको समझेंगे। तो अगर आपको वो वाला लेक्चर देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को शेयर कर दो आपके जितने भी दोस्त लोग हैं उनके साथ में, ताकि जैसे ही हमारी नेक्स्ट वीडियो जो है हमारे चैनल पर अपलोड हो जाएगी तो उसकी भी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी और उन वीडियोज़ को भी आप देख सकोगे। एंड अगर आपको वीडियो में फिर भी अगर कोई डाउट रहेगा तो आप लोग चाहो तो हमारे इंस्टाग्राम पे भी पूछ सकते हो, कोई भी डाउट आपके क्वेश्चंस रहेंगे। एंड अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, तो डायरेक्टली वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। दोनों की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। एंड अगर आप वीडियो को अब यहाँ तक देख चुके हो और अगर 2-3 दिन बाद देख रहे हो, मतलब वीडियो को थोड़ा लेट देख रहे हो आप अपलोड होने के बाद, तो यहाँ पर मैं भी इसकी नेक्स्ट वीडियो को प्लेलिस्ट आ गई होगी, तो यहाँ पर एक बार चेकआउट कर सकते हो। हो सकता है यहाँ पर नेक्स्ट वीडियो जो आ गई हो तो यहाँ से जाकर आप डायरेक्टली भी देख सकते हो नेक्स्ट वीडियो को। Okay, so thanks for watching my video, हमने नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे।